इस वीडियो में हम लोग देखने जा रहे हैं lexical verb आखिर कौन सी verb होती है। तो lexical verb कौन सी verb कहलाती है ये हम इस वीडियो में देख रहे हैं। पहली चीज़ आप याद करिए कि हम लोग जो verb है, क्रिया है, उसको तीन भागों में बांटते थे, फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म। हमने यहाँ पर अभी कुछ नई बुक्स में पाँचों पाँच फॉर्म में भी उसको बांटा जा रहा है, तो नहीं भी बांट रहे हैं तो हम लोग उसको अपनी सुविधा के लिए फाइव फॉर्म में बांट सकते हैं। मतलब जिस जिस रूप में हम verb को, मेन verb को अलग अलग उपयोग करते हैं या उसको शब्द बना लेते हैं तो उनको हम पांचों अलग अलग भागों में बांट सकते हैं। जैसे पहला play, second form played, third form played, fourth form अगर उसमें I N G बना दी मिला दिया जाए तो प्लेइंग, ठीक है, और पांचवा जो है एस लगा दिया जाए या ई एस लगा दिया जाए तो वो प्लेस बन जाता है, ठीक है। तो ये पांचों फॉर्म हो गए प्ले के, ठीक है। अब और देखिए, जैसे राइट, सेकंड फॉर्म रोट, ठीक है, third form written, fourth form writing, fifth form writes. अब मैं यहाँ पर उनकी ये बात नहीं कर रहा हूँ कि सेकंड फॉर्म रोट क्यों होता है, थर्ड फॉर्म रिटर्न क्यों होता है, पर ये पांच तरह के शब्द, पांच तरह के शब्द बन जाते हैं, पांचों फॉर्म में हम लोग उसको बांट सकते हैं। तो ये पांचों जो है वो lexical verb ही कहलाती है, क्योंकि वो किसी भी सेंटेंस में मेन verb के रूप में यूज़ होती है। जैसे हम लोग यहाँ देखते हैं, यहाँ पर जैसे मैंने लिया हूँ गो, ठीक है, तो सेकंड फॉर्म उसका होता है वेंट, ठीक है, इरेगुलर verb है गो, और थर्ड फॉर्म उसका गॉन हो जाता है, चेंज हो जाता है। फिर फोर्थ फॉर्म में हम लोग उसको गोइंग, I N G अगर जोड़ते हैं तो गोइंग हो जाता है। फिफ्थ फॉर्म में गोज़। तो ये पांच तरह के हम लोग सेंटेंस बनाते हैं और ये पांचों तरह की फॉर्म को हम लोग यूज़ करते हैं हर verb की। देखिए, जैसे आई गो टू स्कूल, मैं स्कूल जाता हूँ। ही वेंट टू स्कूल, वह स्कूल गया। He has not gone to school, वह स्कूल नहीं गया, ठीक है। He is going to school, वह स्कूल जा रहा है। ही गोज़ टू स्कूल, वह स्कूल जाता है, ठीक है। तो अलग अलग तरीके के सेंटेंस में हम लोग अलग अलग तरी, तरीके से verb को यूज़ करते हैं, ये आप जानते हो। अगर नहीं भी जानते हो तो आप टेंस में आप देखिएगा तो सारे टेंस में हम इन verbs को यूज़ करते हैं किसी भी तरीके के वाक्य को बनाने के लिए, चाहे वो प्रेजेंट का हो, पास्ट का हो या फ्यूचर का हो। तो उन्हीं को ही हम lexical verb कहते हैं। जो verb मेन verb के रूप में यूज़ होती है उनको हम lexical verb कहते हैं और ये पांचों फॉर्म में रहती है। आपको वीडियो पसंद आया हो गया तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा चैनल को और अपने दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you.